हलो दोस्तों आजा एक नॉम्बर दोजार बीस और एक नॉम्बर दोजार बीस ते जितने भी हर्याना करन टपेर के क्वेस्टन बनते हैं हम सब इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और उनके बारे में कुछ आश्ट्रा फैक्ट भी जानेंगे और लास्ट में आपके लिए एक पसु उप्सार हर्यान में कहां पर खोला गया है तो इसका राइटनेसर है ओप्शन ए नार्नोल में देश का पहला ओनलाइन पसु उप्सार के अंदर नार्नोल में खेला गया है खोला गया है यह उप्सार के अंदर है इसमें हम अपने पसु की फोटो या ओनलाइन वीडि अथे कि नार्नोल को नंदीव ग्राम विकाता है नार्नौल को और NOR NOR腿र वीरासत का शेयर यह जाता है कि पारध के सबसे बड़ा पलास्टिक पार्ट विर नार्नोल में हिस्तित है महं द्रगप का एखमा तरजेला हो रहर या महं मेंदर्गड नहां होकर नार्न उल्म मेंदर्गड का मखेल्य अरसाथ मार्त किते मेंदर्गड की तो मेंदर्गड के सताया पुरा नाम毡 करम नाम है करम दिए जाते हैं और दोस्तों मैं आपसे आपको कहता हूं सुभार डैली मौनरिग में उठकर अपने profess चाहे चोटा सा टार्गेट फिक्स करो लेकिन एक टार्गेट फिक्स करो और सारा दिन उसे अच्छीव करने में लगा दो अपी लाइफ आटोमाटिक अच्छी हो जाएगी चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर लिमका बुक आफ रिकोर्ड ने देश का सबसे बड़ा दर्म कर रहता हैं tor राइट यसर है ऊपशनेट टोप्रा कला टोप्रा कला को लेकल कर रिकोर्ट ने दर्मेश्ट धिया है और या डोप्रोच्छे अपर में पलता है युभनानगर में और इसका वजन चैटन और व्यास 30 फुट और इसमें 24 तिलिया है 24 तिलिया और बात करते हैं युम्नानगर की इसकी स्थाफन एक नौंबर 1989 को इती युम्नानगर को पेपर सिटी के नाम से इव जाना जाता है और युम्नानगर में काले से राष्टिय पारक है बहुत ही परसिद पारक है और इसमें कपाल मोचन गुरुद वारा है इसमें बिरबल का रंगमायल भी और चनेटि का सपूत भी है एक क्वश्चन अचासी कई बार पूछ का अपने एक्जाम मेंस में नेक्स्ट क्वेश्चन हरीयाना पुलिस दीवस कब मना जाता है और अ तो इसका राइच नशार है उ एक नूंबर सब्सक्राइब क कि स्ताफॉवॉष तो है सेवा शरक्षा और सहयोग यह बहुति इंपोर्टंटेन राय पूली duż के बारे में लिख लेना तो का मुख्यालियां लए पंचकुल अर्फ अर्यानव दो तरह के पुली स्थाने है पुली स्टेशन है एक महिला पुली स्टेशन एक पूरुस पुली स्टेशन तो अर्यानव है पूरुस पुली स्टेशन सिंख्या 289 और महिला पुली स्थाने 34 और महिला पुली स्थाने वी दो तरह के है एक पिंक महिला पुली स्था पुलिस्ताना तो महिला पुलिस्तानों की स्तापना 23 अगस्त 2015 को पंच कुल्ला में रक्षा बंदन के दिन होई थी और पिंक महिला पुलिस्तानों की स्तापना 18 अगस्त 2019 को ती next question है हर्यान में नीजी सुरक्षा जैंसी लाइंसें स्काल नवी करें और रिन्यूवल ओनलाइन स्कीम कप्छे लागू होगी तो इसका राइटने स्वर है उप्सन ए एक नॉम्बर से ही यह स्कीम लागू होगी इसमें हम को इलाइंसें बनवाते हैं उसे हम ओनलाइन ही जान की महिला को बिजनस स्की टैग मिला है निये बिजनस स्की टैग मिला है ऊप्सन ए टहना दीवालपूर की महिला अंजूबाला को अंजु बाला को या टैग मिला बिजनेस टैग क्योंकि वह सिलाई का काम करती हो और आप तो शिलाई का काम करती है सात्य मिआ सपास की 50 से अधिक महिलाएं को यह काम सिकाती इसलिए उसे बिजनेस सखी टैग मिला कुर्चेतर की किस वेटी को अमरीका के महिला कलब दुवरा अंतराष्टिय बाली का एक्सिलेंस अवार्ड 2020 से समानित किया गया है इंपोर्टन क्वेश्चन है तो उसका राइट एंसर है उप्शन ए रिया को यह अवार्ड मिला है क्योंकि यह वार्ड उसे अर्थिक मंदी यानि गरीबी में भी उसने हर ककसा कलास में टोप किया है और साथ में ही समाजिक कारिये भी किया है इनकि दूसरे लोगों का कल्यानिया बला भी किया है हर्यान सरकार ने विद्धोसों में रहे रहे हैं हर्यानियों की समिस्या की समधान के लिए कौन सा नया विवाग मनाया है यान की हर्यान सरकार ने जो विद्धेशों में हर्यान के व्यक्ति रहे रहे हैं उनकी समिस्याओं को समदान के लिए कौन सा नया विवाग मनाया है तो स्कराइट निस्वर है उप्षन डी विदेश सहकारिक्ता विवाग यह विवाग मनाया हर्याना सरकार ने विदेशों मराया रहे समिस्याओं की समदान के लिए और इसका फायदा सबसे ज़्यादा उद परिद्योगिक परिश्द का नाम बदलकर क्या रख दिया है। तो शक्राय टे नसरा उप्शन C. नाम बदलकर नाम बदल कर है। नास्ट कuenश्चन है प्रदेस में बिमार पुसू के उपचार के लिए पुसू प्लकों के गर दोबार पर ही इलाज के लिए कौन सी सुविदा सुरूत की जाएगी इनकी प्रदेश में पसू के उपसार के लिए पसू पालकों के गर्ब पर ही लाज करने के लिए कौन सी सुविदा सुरू की जाएगी तो इसका रायटने सुरू है उप्शन पसू संजीवनी सेवा सुरू की जाएगी पसुओं के उपसार के लिए गर पर ही इलाज के लिए दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और चैनल को सस्क्राइब जरू कर देना और शाथ में उगण टेका इकन दबा देना ताकि आपको आने वली वीडियो को नोटिफिकेशन मिल सके और आपको वीडियो को देख सके क्वेशन नम्पर दस हर्याणा ने के इंदर से चंडीगट की किस उनिवर्स्टी में अपनी स्यदारी मांगी है और रियाणा ने अपनी स्यदारी मांगी है यह ऐसा क्यूं है क्योंकि कि 1996 में पंजाब इनिवस्टी में 52% केंदर सरकार का सेंटर सरकार का था और 4% ही सहाराज पंजाब सरकार और 4% ही सहारियान सरकार का था लेकिन 1996 बंसिलाल कि सरकार ने इस से अपनाई सवापिष ले लिया क्योंकि जिसका भी इस्षयदारियत ही है उसेुसे फंड देना ओता है इनिवस्टी को , लेकिन बंसिलाल सरकार ने से देने से मना कर दिया और इस सववापिष में लेकिन अब मनूराल खट्र ने अपने कहा hoje कोड में चल रहा है वहाँ पर हे रिक ने कहा कि यसे 8 क्रोड सालाना रूपे का जुर्माना देना होगा हर्याणा सरकार को लेकिन हर्याणा सरकार करें हैं हम 20 क्रोड रूपे दे सकते हैं इन्विस्टी के फंड में तो अब ये केस कोट में चल रहा है देखते हैं क्या फैसलात है और लास्ट वीडियो का क्वेस्चन है था तो मर्स असनकाल की जानकरी किस गरत में पराप्त होती है तो इसका रायट असर है उप्शन ए यस सतलिक चंपू में तो मर्स असनकाल की जानकरी पराप्त होती है और आज का क्वेस्चन है हरियाना कि किस जिले में लाल चेसनेट मिट्टी पाई जाती है दोस्तों अगर आपको अनसर पता तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरू करना और उसके तो क्वेस्चन के बारे में पूरा ड्रेल से लिकना इससे आपको क्वेस्चन लंबे सिमत्क याद रहता है और आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना थांक्यू सो मच वीडियो देखने के लिए